स्वागत है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि two identical blocks A and B, दो identical blocks A and B each of mass m resting on a smooth floor are connected by light spring of natural length L and spring constant K with its with the spring at its natural length. तो एक डायग्राम पहले हम लोग यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो चलो सबसे पहले ड्रॉ करते हैं कि यहाँ पर एक ब्लॉक है, ठीक है, और ये दूसरा ब्लॉक है। तो इन दोनों ब्लॉक्स को आपस में कनेक्ट कर दो एक spring के साथ। इस ब्लॉक का नाम ए है, इसका नाम B है, दोनों का मास यहाँ पे हम लोग सेम ले रहे हैं। इसका भी mass m है और इसका भी mass m है, spring constant k है, natural length of the spring L दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। ये डेटा यहाँ दिया हुआ है। अब हम एक तीसरा ब्लॉक ले लेते हैं और वो तीसरा जो ब्लॉक है वो आ रहा है थर्ड आइडेंटिकल ब्लॉक, वो भी सेम मास का है, तो वो भी सेम मास का है और वो क्या हो रहा है कि वो इन लोगों की तरफ आ रहा है, छोटा थोड़ा छोटा बन गया बट मास सेम है, ठीक है। तो ये भी आइडेंटिकल ब्लॉक है और ये सी है और ये इनकी तरफ आ रहा है, कितना स्पीड से आ रहा है तो वी स्पीड से आ रहा है। ये सब कुछ एक टेबल पे रखा हुआ है जहाँ पे हमको फ्रिक्शन वगैरह नहीं लेना है, smooth floor है। तो अब यहाँ पर ये आकर के ए से हेड ऑन कॉलिजन किया, तो मैक्सिमम compression बताना spring में कितना होगा। ध्यान से सुनना मेरी बात को कि अगर कोई दो बॉडीज़ जो आइडेंटिकल है उनका कॉलिजन हेड ऑन इलास्टिक है तो यहाँ पर वेलोसिटीज़ एक्सचेंज हो जाती है। तो यहाँ सी और ए क्या है, आइडेंटिकल बॉडीज़ है, दोनों का मास सेम है और एक रेस्ट पे दूसरा चल रहा था वी वेलोसिटी के साथ। कॉलिजन हेड ऑन इलास्टिक है तो वेलोसिटी एक्सचेंज हो जाएगा, मतलब सी क्या होगा, रुक जाएगा, सी का वेलोसिटी जीरो हो जाएगा और ए जो है वो वी वेलोसिटी से चलने लगेगा। spring इस तरह से उसके साथ जुड़ा हुआ है, B के साथ ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये वी से चलने लगेगा। अब सी का कोई काम नहीं है, सी को अभी फ़िलहाल के लिए हटा दो। तो अगर ए जो है वो वी से चलने लगा तो ये तब तक चलेगा, तब तक चलेगा जब तक पूरी तरह से spring कॉम्प्रेस नहीं हो जाता है। जब spring मैक्सिमम कॉम्प्रेस हो जाएगा तब क्या होगा कि ए और B और spring ये सब एक साथ चलने लगेगा। शुरुआत में जैसे ही सी ए से कोलाइड करेगा, सी अपना सारा वेलोसिटी ए को दे देगा, ए उस वेलोसिटी we से कुछ देर तक चलेगा और जब spring पूरी तरह से कॉम्प्रेस हो जाएगा तब और spring को कॉम्प्रेस नहीं किया जा सकता। दैट मीन्स कि अब B को भी आगे बढ़ना पड़ेगा ए के साथ साथ, और मान लो दोनों कैपिटल वी स्पीड से चलने लगा, समझ गए। तो हम इसके लिए इनिशियल मोमेंटम और इसके लिए फाइनल मोमेंटम लिखेंगे और दोनों को इक्वेट करके कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम सबसे पहले यहाँ पे लगाने वाले हैं। तो मोमेंटम शुरुआत में किसके पास था, mass into velocity of A, B रुका हुआ था, फिर वो कॉम्प्रेस हो गया spring पूरा और ए B साथ में चलने लगा। तो mass of A plus mass of B into दोनों का कॉमन वेलोसिटी v। तो हमको इससे पता चल गया कि ए और B जो है spring के पूरी तरह से कॉम्प्रेस हो जाने के बाद v वेलोसिटी से, कैपिटल V वेलोसिटी से चलेगा, जिसका वैल्यू होगा v बाई टू। तो ये हमको पता चल गया। तो मैक्सिमम कॉम्प्रेस होने के बाद ए का B का वेलोसिटी हो जाएगा v बाई टू। चलो अब हम लगाने वाले हैं यहाँ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी।
कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के अनुसार जो टोटल एनर्जी शुरुआत में था, मतलब इनिशियली था, वही टोटल एनर्जी फाइनली भी होना चाहिए। शुरुआत में अगर देखें तो केवल सी चल रहा था, तो केवल काइनेटिक एनर्जी था किसके पास, वो भी सी के पास, बाकी दोनों के पास कुछ भी नहीं था। फिर क्या हुआ कि ए चलने लगा, B भी चलने लगा, तो kinetic energy of A, kinetic energy of B, ये दोनों आ गया। साथ ही साथ spring भी कॉम्प्रेस हो गया, तो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी ऑफ spring भी आ जाएगा। तो total initial energy equal to total final, final, total final energy, और काइनेटिक एनर्जी सी का कितना लिखेंगे, half into m into V square. फिर काइनेटिक एनर्जी ए का कितना लिखेंगे, half into m into V square, और फिर B का भी उतना ही होगा तो इंटू टू कर दो, प्लस पोटेंशियल एनर्जी spring का क्या लिखेंगे, हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से अगर देखो तो हाफ हर जगह से कट जाएगा, ये हो जाएगा एम वी स्क्वायर, ये हो जाएगा m v square by four into two, तो two m v square by four, तो m v square by two लिख दो डायरेक्ट, ठीक है। ये देखो हाफ कट चुका है, m v square by four और ये टू से कट के m v square by two आ जाएगा, प्लस के एक्स स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ से ये m v square by two उधर चल जाएगा, तो m v square minus m v square by two क्या बचेगा, m v square by two equal to k x square, और हमको चाहिए था एक्स, तो यहाँ से एक्स आ चुका है, और के नीचे आ जाएगा, m v square by two k और इसका रूट, तो वी यहाँ से बाहर आ जाएगा और रूट के अंदर क्या बचेगा, हाँ, एम बाई टू के। तो इस तरह से अगर देखेंगे तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमको सही होता हुआ दिख रहा है। तो ऐसे आपको इस क्वेश्चन को बनाना था। आई होप आप ये मेथड समझ पाए होंगे। Thank you so much for watching.